नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Xiaomi Redmi 1S
पर चार्जिंग प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए दोस्तों आपके फ़ोन पर चार्जिंग प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, तो आपको दोस्तों किस वजह से हो रहा है और क्या-क्या इशू हो सकते हैं, ठीक है, वो सब आज के इस वीडियो पर हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल तो दोस्तों आपके जो डिवाइस है उसमें चार्जिंग का प्रॉब्लम तो नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी हो रहा है तो कैसे फिक्स करना है, ठीक है, क्योंकि दोस्तों आपका जो डिवाइस है उसमें आपको मिल जाते हैं टाइप सी का चार्जर, ठीक है, तो उसमें इतना ज़्यादा प्रॉब्लम्स तो नहीं होना चाहिए। लेकिन दोस्तों कभी-कभी क्या करें, लक के ऊपर में भी है, चार्जिंग का इशू हो जाते हैं यहाँ पे, तो आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान पे रखना है वो एक बार इस वीडियो को देख के जान लीजिएगा, और क्या-क्या सॉल्यूशन करना होगा, ठीक है, वो सब भी आप देख लीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा, और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले तो आपको करना क्या होगा, यदि चार्जिंग का इशू है तो दोस्तों आप यहाँ पर एक बार डिवाइस को रिस्टार्ट करके चेक कर सकते हैं, या फिर डिवाइस को स्विच ऑफ करके चेक कर सकते हैं, ठीक है। डिवाइस रिस्टार्ट करने से दोस्तों कभी-कभी इस तरह का जो इशू होते हैं वो अपने आप ही फिक्स हो जाते हैं, या तो फिर आपके घर के जो वोल्ट है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं, या तो फिर वोल्ट लो वोल्टेज की वजह से भी हो सकते हैं चार्जिंग का इशू, ठीक है। मान लीजिए आपके घर का जो वोल्टेज वो काफ़ी ज़्यादा लो है, ठीक है, कुछ वक्त के लिए, तो आप उस वक्त जाके उस लो वोल्ट पे जाके चार्ज करते रहते करते थे अपने फ़ोन को, ठीक है। तो हालांकि दोस्तों फ़ोन पे इतना ज़्यादा चार्जिंग का वोल्ट नहीं लगते हैं, लेकिन यदि आपका घर का जो वोल्ट है वो अभी के लिए, ठीक है, मान लीजिए काफ़ी लाइट इशू हो रहा है और उसमें चार्जिंग आई मीन उसमें जो है वोल्टेज का काफ़ी ज़्यादा इशू है, तो आप उस वक्त जाके, ठीक है, अपना फ़ोन को चार्ज कर देते हैं, तो उस वक्त दोस्तों बैटरी डैमेज होने का बहुत ही ख़तरा रहते हैं, ठीक है। तो आपको दोस्तों ऐसा कुछ नहीं करना है, अगर वोल्ट सही नहीं है तो चार्जिंग भी मत लगाइए, ठीक है, इससे प्रॉब्लम हो सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों चार्जिंग प्रॉब्लम सॉल्व सॉल्व करने का तरीका क्या है मैं आपको बता देता हूँ। आप दोस्तों डिवाइस को रिस्टार्ट करने के साथ ही साथ किसी दूसरे चार्जर से ट्राई करके देखिए, हो सकता है आपके चार्जर में प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो चार्जर में प्रॉब्लम है तो चार्जर बदल लीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यदि आपने चार्जर बदल के देखा है फिर भी नहीं हो रहा है तो दोस्तों ओरिजिनल चार्जर यूज़ करके देखिए, उससे काम बन जाएगा, ठीक है। और अगर आपको जो है आपका जो चार्जिंग केबल है वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है उसको चेक करने तो आपको डिवाइस, ठीक है, दूसरे डिवाइस पर आपको उसको जो है चार्ज करके देखना है और चेक करना है कि केबल जो है काम करे या नहीं करे। अगर दूसरे मोबाइल पर काम करते आपके डिवाइस पर ही काम नहीं करते, तो दोस्तों मैं आपको कुछ सॉल्यूशंस बता देता हूँ यहाँ पर आपको करना क्या क्या होगा, ठीक है। मान लीजिए उस दूसरे मोबाइल पर भी आपका जो चार्जिंग का केबल है वो काम नहीं कर रहे, तो फिर आपको केबल बदल लेना है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो आप ये कीजिए। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको कहा, अगर दूसरे मोबाइल पर चार्जिंग करते चार्जिंग कर रहे हैं वो केबल आपके डिवाइस पर ही नहीं कर रहा है और दूसरे केबल पर भी आप ट्राई कर चुके हैं अपने डिवाइस को चार्ज करने का लेकिन नहीं हो रहा है, तो फिर दोस्तों क्या करें। तो दोस्तों यहाँ पर आप डिवाइस पे, ठीक है, चेक कीजिए कोई ऐसा बैड एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल तो नहीं किया है। अगर बैड एप्लीकेशन इंस्टॉल करते तो आपका पूरा जो डिवाइस है वो ख़राब कर सकते हैं, ठीक है। तो उन बैड एप्लीकेशन को अपने डिवाइस से पूरा डिलीट कर दें। डिलीट करने के साथ ही साथ डिवाइस का कैश को भी एक बार डिलीट करें। उसके लिए आपको जाना है अबाउट फ़ोन पे और उसके बाद स्टोरेज पर। स्टोरेज पर जाके दोस्तों आपको मिलेगा कैश डेटा का ऑप्शन। अभी दोस्तों फ़िलहाल तो मैं रिकॉर्डिंग पर हूँ, अगर कैश डेटा कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं, तो मेरा जो रिकॉर्डिंग है वो अपने आप डिलीट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि रिकॉर्डिंग कट हो जाएगा और बीच में वीडियो जो है पोस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो उसकी वजह से दोस्तों यहाँ पर अभी क्लियर कैश हम नहीं कर सकते, तो आपको दोस्तों करना है, ठीक है, कैश को क्लियर करना है। उसके बाद आपको करना क्या है, आप कैश क्लियर करने के साथ ही साथ दोस्तों ट्राई करके देखिए, ठीक है, आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो रहा है नहीं हो रहा है। साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पर सॉफ्टवेयर को भी अपडेट करके देखिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो डिवाइस सॉफ्टवेयर है, ठीक है, अपडेट पर क्लिक करें और अपना सॉफ्टवेयर को भी अपडेट करें। अगर सॉफ्टवेयर में कोई भी इशू है, सॉफ्टवेयर क्रैश का प्रॉब्लम है, तो अपडेट करते ही आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो आप ये भी कर सकते हैं। और दोस्तों ये सब करने के बाद भी, ठीक है, आपका सॉल्व नहीं हो रहा है चार्जिंग का इश्यू, यहाँ पर दो ऑप्शन लास्ट आपके लिए बचा है। एक है आप टेक्नीशियन के पास जाके फिक्स करवा सकते हैं प्रॉब्लम, और दूसरा मोबाइल को आप फैक्ट्री रीसेट करके भी देख सकते हैं, ठीक है। तो फैक्ट्री रीसेट का दोस्तों मैं यहाँ पर आपको कॉन्फर्मेशन तो बता नहीं सकता हूँ, लेकिन दोस्तों यहाँ पर प्रूफ हुआ है, ठीक है। काफ़ी सारे लोगों का जो चार्जिंग का इशू रहते हैं वो लोग क्या करते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर देते हैं, तो उसके बाद अपने आप प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। सॉफ्टवेयर को भी अपडेट रखते हैं ताकि कोई इशू ना हो, ठीक है। तो इतना सॉल्यूशन करने के बाद ये फिक्स हो जाते हैं। मान लीजिए यहाँ पर आपके जो चार्जिंग पिन है उसमें ही खराबी है, फ़ोन के जो चार्जिंग पिन है मैं उसके बारे में बात कर रहा हूँ, यदि उसमें ही खराबी है तो दोस्तों वो आपको टेक्नीशियन के पास जाके फिक्स करवाना होगा, ठीक है, तभी प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो बस दोस्तों ये था चार्जिंग का सॉल्यूशन। उम्मीद करते हैं इससे आपका काम बन जाएगा। और इसके रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी चीज़ पूछना है तो comment सेक्शन पर सब कुछ आप बता सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.